कि वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप सभी से निवे देने एकर आप इस चैनल पर पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक और शेर भी कर देना कुछ स्टूडेंट्स का कमेंट आ रहे हैं कि क्या सर सेलेबस डेडिक्ट हुआ है यह वह इसी क्वेश्चन के जवाब देने के लिए यह वीडियो मैं आपको बना रहा हूँ देखे मेडिये स्टूडेंट्स आपका सेलेबस आज चीज है कोई भी चीज उसके अंदर से डेडेक्ट नहीं हुई है ना ही उसको निकाला गया है इसलिए 100% सेलेबस आपको प्रिपेर होना है जिसके अंदर कोई दवरा है नहीं है पेपर पैटर्न है जिस तरह एनिवल का पेपर पैटर्न था टेंथ च्क्लास के लिए उसी तरह पेपर पैटर्न रहेगा 9th क्लास 10th क्लास के लिए पहले बिर दोदो पेपर होगा करते थे लेकिन अभी single पेपर है कोड़ी कोई भी चीज नहीं हुए ना एक्जाम्स का पैटन चेंज हुआ है ना एक्जाम्स का सेलेबस चेंज हुआ है आपको 100% fokus करना है 100% आपको dedication के साथ आपको study करना है completely syllabus इस तरह आपको complete करना है कि कहीं से भी questions आए हम उस questions को लिख सकना लिख पाना है क्योंकि continuous conference evaluation में concept बहुत matter करता है अगर आप lesson का concept अच्छी तरह समझेंगे lesson को अगर अच्छी तरह understand करेंगे तो उस lesson से questions कहीं से भी पूछें दो आप आसाने से लिख सकते हो लेकिन बहुत सारे students bad luck के लिए lesson को understand नहीं करते बहुत ज्यादा schools में absentism होते हैं बहुत सारे students focus नहीं करते exams जब पास आते हैं या FA हों दो या whether it is SA1, whether it is SA2, whether it is prepanel कोई भी exams हो, सिर्फ exams के वक्त पढ़ते हैं और वो भी कौन से सुझे, कौन से और कहां से पढ़ते हैं अपने वोबुक्से या दूसरों के notes लेकर या दूसरों के answers लेकर पढ़ते हैं यह बहुत ही bad happy है आपको self notes होना चाहिए आपको self questions के answers देना आना चाहिए क्योंकि कितने answers याद करोगे अगर वोबुक्स या दूसरों के notes याद करोगे एक लस्मे minimum आप English मिलेंगे तो बहुत सारे जज़्दिस बाराबर answers है physics, chemistry, biology उसी तरह, social में उसी तरह है तो किसने answers याद करोगे अगर concept आप lesson का समझ जाओगे तो concepts याद करने के आपको जरूरत नहीं आएगी या self notes आप बनाएंगे क्योंकि pass होना बहुत normal बात है लेकिन अच्छे mark से pass होना अच्छे rank का achieve करना यह बहुत ही अच्छी बात है तो आपके मन में कुछ ना कुछ target होगा आपके मन में कुछ ना कुछ आपका GPA आप mindset करके रेखे होंगे उस mindset को पहुंचना है तो आपको मेहनत तो करना पड़ेगा अब false division है यह disjunction है आपको 9 point चाहिए 9.5 चाहिए 8 point चाहिए 7 point चाहिए अब उस point के लिए कितने study आपको करना चाहिए उस points के लिए कितने आपको lessons पढ़ना चाहिए यह एक plan आपके पास होना जरूरी है क्योंकि अगर आप देखे 9 points के लिए आप पढ़ना चाह रहे है 9 points चाहते हैं लेकिन आपके study है 4.5 point के लिए तो यह आपको enough से नहीं होगी तो उसी हिसाब से आपको studies भी करना होगा चाहे कहीं से भी पढ़िए लेकिन intention मेरा और मेरे इस channel का intention यही है कि आप बिलकुल अच्छे मात से पास होना यही intention है उसी intention के वज़े से मैं वीडियो साब के लिए upload करता हूँ motivation भी मैं आपके लिए देते रहता हूँ तो media students यह एक video था बहुत सारे students का शंका दूर होगी होगी कि क्या syllabus चेंज हो रहा है क्या paper pattern चेंज हो रहा है कोई भी चीज चेंज नहीं हो रही as it is जितरा 2022-23 में थी as it is जितरा 2022-23